दोस्तों बिग बॉस एक मात्र ऐसे रियलिटी शो है जिसे के पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा देखा जाता है क्यूंकि इसकी लोग प्रियता ही तनी ज़्यादा है इस शो के होस्ट बॉलिविट के सूपरस्टा सलमान खान का भी कहना है कि इस शो की पॉपलेरिटी और दर्शकों के प्यार की वज़े से ही वैस शो के साथ जुड़े हुए है माना जाता है कि बिग बॉस अकेला ऐसा रियलिटी शो है जो के पूरी तरह से रियल है इसमें किसी भी प्रकार की स्थिती पहले से ही निश्चित नहीं की जाती घर में रहने वाले कॉंटेस्टेंट्स की बीच होने वाली नोक जोक से लेकर बड़ी से बड़ी लड़ाई पहले से ही निर्दारित नहीं होती बलके पूरी तरह से असल होती है शो के होस सलमान खान द्वारा भी कई बर धोराया गया कि शो में होने वाली घटनाई या किसी भी इंसी नेंट में टीम का कोई भी हात नहीं है शायद वैस शो की रियालिटी को सबसे छुपा कर रखना चाते हूं ताके शो की पॉपलेरिटी भी सी परकार बनी रहे लेकिन इस बार घर से बेगर होकर बाहर निकले कॉंटेस्टन दौरा ऐसी बाते सामने लाईगी हैं जिनें सुनकर शायद आप भी एक बार जुरूर हैरान हो जाओगे जी हां दोस्तो इस बार बिक बास के घर से बेगर होने वाली कॉंटेस्टन रही एक्टर सृष्टी रोड जिरों ने घर से बाहर आकर काफी इंटरव्यूज दी हैं इस सब में स्रिष्टी ने घर में होने वाली कारणामों के बारे में कई खुलासे भी किये हैं कि ऐसी चीजे घर में हर बार क्यों होती हैं अगर आप बिग बॉस के बहुत बड़े फैन हो तो शायद आपको स्रिष्टी रोड द्वारा कई कई बाते अच्छी ना लगें और कार आप उन परूर यकीन ना करें। लेकिन स्रिष्टी द्वारा कहा गया के घर में होने वाली फ्रेंस्शिप्स और अफेल्स एक माते दिखावा होते हैं इसके रावाँ के साथ खेल रहे हैं या नहीं उन्हें बस अपने फाइदे के लिए किसी के साथ जोना होता है या फिर उसके साथ आर्गुमेंट करके लिड़ाई करनी होती है तांके वे शो के आखिर तक देख सकें ऐसी बहुत सारी बातें बिग बॉस की पुराने कॉंटेस्टेंस ने भी क खबर आप तक सबसे पहली अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज से लाइक करें और शेयर करें दुनिया बर की वाइरल बात जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें